सभी का स्वागत है। नए साल की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएं। और दिवाली के एक दिन बाद आज भारतीय बाजारों में हमने देखा है, कल मुहूर्त में तो थोड़ा जोश था, तेजी थी, कुछ हल्की मुनाफा वसूली बनती दिखाई दे रही, लेकिन ध्यान रहे इस हफ्ते स्पेशली पहले दो ट्रेडिंग सेशंस में वॉल्यूम्स कम ही रहेंगे। निफ्टी आपके सामने नाइनटीन फोर ट्वेंटी वन के लेवल्स पर हल्की सी नरमी देखने को मिली है। डे हाई भी आप गौर करिएगा तो नाइनटीन फोर नाइंटी फोर का था और उसके बाद हम थोड़े से फिसले हैं, तो बीचों बीच है बाजार। निफ्टी बैंक का भी जायजा ले लिया जाए तो निफ्टी बैंक इस समय आपको दिखेगा ढाई सौ पॉइंट नीचे, आधे परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तिरालीस हजार सात सौ छियालीस के लेवल्स पर इस समय ट्रेड बनता दिखाई दे रहा है। मिड कैप्स में एक चोटी बनी तेजी की, लेकिन ऊपरी लेवल से यहां पर भी कुछ कुछ मुनाफा वसूली आ रही है, हल्की सी गिरावट पर ट्रेड बनता दिखाई दिया है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो इसीलिए थोड़ा सा नेगेटिव है आज, गिरने वाले शेयरों की संख्या थोड़ी सी ज्यादा है बढ़ने वालों की तुलना में, लेकिन आज सरकारी कंपनियों में फिर खरीदारी लौट रही है। तो निफ्टी सी पी एस ई index आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं, क्योंकि वहां पर हम देख रहे हैं थोड़ा सा ट्रेंड पॉजिटिवली देखने को मिल रहा है। एटलीस्ट इंडिविजुअल stocks में आप देखेंगे N T P C, Coal India, Power Grid जैसे काउंटर्स, बी पी सी एल जैसे काउंटर्स, ये वो पॉकेट है जहां पर तेजी देखने को मिल रही है। तो क्लियरली सरकारी कंपनियों का आज बोलबाला है। अब ऐसे में क्या रणनीति हो और साथ ही साथ यहां से आगे किस तरह का ट्रेड बनता दिखाई देगा, उस पर बातचीत करेंगे। इस हफ्ते हम नई शुरुआत कर रहे हैं, नए जानकारों के साथ नहीं, लेकिन पिछले तीन हफ्तों के विजेताओं के साथ। तो उनकी तरफ से अब मोमेंटम कितना जोर पकड़ता दिखाई देगा, क्या आपकी रणनीति होनी चाहिए, सब पर बातचीत होगी। पिछले हफ्ते के विजेता आशीष कयाल जो तेरह परसेंट के रिटर्न्स बनाकर गए, समित चौहान ने आठ परसेंट की कमाई की थी, पंकज रांदड़ ने भी आठ परसेंट तक की कमाई की थी जब इन्होंने दो हफ्ते पहले पार्टिसिपेट किया था। अब आज के लिए क्या रुझान बन रहा है, आप तीनों का स्वागत है C N B C Awaaz पर और खिलाड़ी नंबर वन में। पहले तो नए वर्ष की ढेरों शुभकामनाएं आप तीनों को। ये बताइए, कल मुहूर्त का ट्रेड तेजी वाला रहा, लेकिन इस संवत की शुरुआत में पहला हफ्ता कैसे रह सकता है? पंकज जी, क्या एनालिसिस है आपकी? ओके, तो पिकअप ले सकता है लेकिन रेंज बाउंड रह सकता है। समित, आपको भी लग रहा है दायरा दायरे बंद रहेगा, तो क्या हम higher side of the range ज्यादा समय बताएंगे या फिर फिर lower side of the range test करेंगे?
Good morning Harshada, wish you all happy Diwali. देखिए, अगर मार्केट ट्रेंड की अगर बात करें तो जब तक ये नाइनटीन सिक्स हंड्रेड निफ्टी का लेवल है और बैंक निफ्टी के लिए forty four, forty four, four hundred, ये जब तक दायरा आपको you know Surpass होता हुआ नहीं दिखेगा तब तक इंडेक्स स्पेसिफिक वैसे कन्विंसिंग ट्रेड्स आपको मिलेंगे नहीं। हाई लेवल पे थोड़ा प्रेशर किया और क्योंकि हमने एक अच्छी रिकवरी भी देखी है ऑलरेडी सात सौ पॉइंट की लोअर लेवल से निफ्टी में हमने अच्छी रिकवरी देखी है, तो थोड़ा ऊपर की तरफ कंसोलिडेशन होना इंपॉर्टेंट है। तो हायर साइड पे नाइनटीन सिक्स हंड्रेड निफ्टी के लिए और लोअर साइड पे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हम वॉच करेंगे नाइनटीन थ्री फिफ्टी का। ये लेवल अगर नीचे की तरफ ब्रेक होता है तो प्रॉब्ली थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर दिख सकता है, अदरवाइज फिर हम ये जो कंसोलिडेशन है उसी रेंज में कंटिन्यू रखेंगे। और स्टॉक स्पेसिफिक होगा, कुछ you know mid caps में आपको अच्छे रुझान भी मिलेंगे, uh, कुछ एफ एन ओ के stocks में अगर आपको थोड़ा बहुत वीकनेस, जैसे एन बी एफ सी stocks में थोड़ा आज वीकनेस दिख रहा है तो उसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है।
ओके, तो थोड़ा सा संभल कर चलें और तेजी मंदी दोनों तरफ के सौदे आपको मिलते दिखाई देंगे। आशीष, आपकी तैयारी क्या है?
आ, आ, सभी को, सभी दर्शकों को और आपको भी आ, नए साल की शुभकामनाएं। देखिए, बाजार में ओवरऑल जो ट्रेंड है फिलहाल बाय ऑन डिप्स का था और मुहूर्त ट्रेडिंग के बाद में यहाँ पर प्रेशर बनता हुआ नजर आ रहा है। तो मेरे ख्याल से ऊपर का जो हाई बनाया था उन्नीस हजार पांच सौ चालीस के आसपास का, वो एक इंपॉर्टेंट हर्डल होगा, उसे क्रॉस करना इतना आसान नहीं होगा इस सप्ताह। और नीचे में जो सपोर्ट है बाजार का वो करीबन उन्नीस हजार तीन सौ साठ, उन्नीस हजार तीन सौ तीस के आसपास है। तो ये पूरा का पूरा रेंज में है। और अगर आप देखें बैंक निफ्टी पे नजर डालें तो बैंक निफ्टी में प्रेशर कुछ ज्यादा बनता हुआ नजर आ रहा है। तो बैंक निफ्टी पे एक लेवल है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है forty three thousand five hundred and fifty का। तो अगर जब बैंक निफ्टी वो लेवल ब्रेक करता है तो सेलिंग प्रेशर बनेगा, नहीं तो फिलहाल के लिए बाय ऑन डिप्स का नजरिया रख सकते हैं। यहाँ पर गुंजाइश है कि बैंक निफ्टी में वापस एक पुल बैक मिल सकता है फोर्टी थ्री एट हंड्रेड तक, और निफ्टी में भी वापस से हम एक वापस nineteen thousand four eighty, nineteen thousand four ninety तक जा सकते हैं। लेकिन चुनिंदा stocks, stock specific action continued रहेगा यहाँ पर, और इस हफ्ते में बाय के साथ ही चलेंगे फिलहाल तो।
बाय साइड की तरफ ही रहेंगे आशीष, उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी रहेगा। चलिए आज की फिर ट्रेड्स लेना शुरू करते हैं। बताइए आशीष, आपका ओपनिंग ट्रेड क्या है?
आ, मेरा पहला जो ट्रेड है वो है अपार इंडस्ट्रीज। यहाँ पर काफी टाइम के बाद में कंसोलिडेशन के बाद में एक बुलिश कैंडल बनती हुई नजर आ रही है और स्टॉक पे एक पॉजिटिव क्रॉसओवर भी हुआ है मूविंग एवरेज के लिहाज से, तो यहाँ पर एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। अपार इंडस्ट्रीज पे बाय की राय होगी, स्टॉप लॉस लगाना होगा फाइव वन थ्री जीरो का और टारगेट है फाइव एट टू जीरो का।
ओके, तो ये फिलहाल आपके लिए एक तेजी वाला ट्रेड। अपार इंडस्ट्रीज आज एक सौ चौबीस रुपए की बढ़त दिखा रहा है और ध्यान रहे कि पिछले संवत में अपार एक मल्टी बैगर था, इसमें हमने देखा था ट्रिपल डिजिट गेन्स बनते दिखाई दिए थे और आज भी मौका है खरीदारी करने का। Target stop loss please screen पर लेकर आइएगा, फिर आगे बढ़ेंगे और नए ट्रेड की तरफ जाएंगे। पर अपार इंडस्ट्रीज दरअसल यहाँ पर आ, पिक किया है आपके लिए आशीष ने। अट्ठावन बीस आपका टारगेट और इक्यावन तीस स्टॉप लॉस है। पंकज, आपका ओपनिंग ट्रेड?
मेरा जो ओपनिंग ट्रेड रहेगा हर्षदा जी, वेल्सपन इंडिया के साथ में मैं जाना चाहूंगा। वेल्सपन इंडिया के अंदर पिछले सात दिनों में एक कम वॉल्यूम के साथ में इसके अंदर ट्रेडिंग देखने मिली थी, लेकिन आज का जो वॉल्यूम जो पिक हुआ है इसके अंदर वो काफी सिग्निफिकेंट वॉल्यूम यहाँ पे नजर आ रहा है। यन स्ट्रक्चर चार्ट्स के ऊपर दिख रहा है और ब्रेकआउट दिया हुआ है, एक सौ चौवन के आसपास ये चल रहा है। डेफिनेटली एक बाइंग की सलाह रहेगी एक सौ पचहत्तर के टारगेट्स के लिए with the stop loss of one forty seven.
एक सौ सैंतालीस स्टॉप लॉस और एक सौ पचहत्तर टारगेट। वेल्सपन इंडिया तेजी वाला ये ट्रेड करीब तीन परसेंट ऊपर वैसे भी कर रहा है कारोबार। समित बताइए, आप पारी की शुरुआत किस स्टॉक के साथ कर रहे हैं?
एन सी सी के साथ जाना चाहेंगे, एक स्टडी मूव रहा है। ओवरऑल हम देखें तो स्टॉक एक अच्छे रैली के बाद एक टाइम वाइज करेक्शन उसने कंप्लीट किया हुआ है। लास्ट तीन चार दिनों से वापस हम अच्छा ट्रैक्शन ये स्टॉक में देख रहे हैं, तो यहाँ पे ये you know poised है उसके रिसेंट हाइज सरपास करने के लिए। So at least you know ये वीक के लिए हमें लगता है कि एक सौ इकसठ के स्टॉप लॉस से लॉन्ग किया जा सकता है और एक सौ छिहत्तर का इसका टारगेट है।
अब स्टॉक दोहराएंगे क्योंकि मुझे लगता है डायरेक्टर साहब को एम सी एक्स सुनाई दिया और वो स्टॉक आ गया।
एन सी सी नागार्जुना कंस्ट्रक्शन
हाँ, नागा एन सी सी की बात हो रही है। अब बताइए टारगेट स्टॉप लॉस।
एक सौ इकसठ का हर्षदा स्टॉप लॉस रहेगा और जो उसके रिसेंट स्विंग है इससे अराउंड एक सौ छिहत्तर वो रिटेस्ट करने की तो पॉसिबिलिटी काफी अच्छी है। लास्ट तीन दिनों से वॉल्यूम के साथ ये स्टॉक ने एक सौ चौवालीस पैंतालीस के क्लस्टर के से एक अच्छा रिबाउंड दिया हुआ है, तो एक सौ छिहत्तर के टारगेट के लिए एन सी सी लॉन्ग करने की सलाह होगी, एक सौ इकसठ का स्टॉप लॉस।
एन सी सी पर तेजी का ट्रेड एक सौ छिहत्तर आपके लिए टारगेट के तौर पर काम करेगा और एक सौ छियासठ आप स्टॉप लॉस के तौर पर नोट करें। एक सौ इकसठ आपका स्टॉप लॉस हैगा, एक सौ छियासठ तो इस समय का लेवल है, तो ये current market price stop loss नहीं होगा। एक सौ इकसठ आपके लिए स्टॉप लॉस के तौर पर काम करता दिखाई देगा। ये फिलहाल आपके लिए एक व्यू समित ने दिया है। पंकज बताइए आपका दूसरा trade.
Harshada ji, last week जब मैं खेल रहा था तभी दो ट्रेड के साथ में मैं जाना पसंद कर रहा था। उसके अंदर कोल इंडिया ये मेरा पिक था। कोल इंडिया तीन सौ दस से तीन थ्री फोर्टी तक अभी चल रहा है। थ्री फोर्टी में भी इसके अंदर बाइंग की सलाह रहेगी with the stop loss of three thirty और टारगेट जो रहेगा वो थ्री हंड्रेड सिक्सटी तक के टारगेट्स देखने मिल सकते हैं।
कोल इंडिया नंबर्स वैसे इनके अच्छे रहे हैं, स्टॉक कल भी चला, आज भी फॉलो थ्रू देखने को मिला है। ढाई परसेंट तक की तेजी, तीन सौ साठ के लिए मौका खरीदारी का, स्टॉप लॉस तीन सौ तीस का रहेगा। आ, समित एन सी सी के साथ क्या जोड़ेंगे?
हर्षदा, यहाँ पे एक शॉर्ट साइड है, जैसे मैंने ओपनिंग रिमार्क्स में भी बताया कि स्टॉक स्पेसिफिक आपको थोड़े बहुत यहाँ पे वीकनेस वाले you know spaces भी दिख सकते हैं, जिसमें एन बी एफ सी हमें लग रहा है कि आज थोड़ा प्रेशर में दिख रहा है, तो इसलिए पी एल के साथ हम जाना चाहेंगे। ओवरऑल ये स्टॉक अगर हम देखें तो रिसेंटली इसमें वीकनेस का ही हमने ट्रेड देखा था। तीन दिनों पहले एक गैप डाउन ओपनिंग और उसके बाद ये जो उसका लोअर सपोर्ट एंड है उसके आसपास ही ट्रेड हुआ है। पर जैसे आज की प्राइस एक्शन है, पॉसिबिलिटी है एक दो दिनों में जो उसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है नाइन थर्टी वन का, ये ब्रीच करके probably you know nine twenty nine hundred के लेवल तक भी जा सकता है। तो इसलिए एज अ ट्रेडिंग हमें लगता है कि नाइन फिफ्टी टू का stop loss, strict stop loss ये कैश के लेवल है नाइन हंड्रेड इलेवन के टारगेट के लिए पी ई एल शॉर्ट किया जा सकता
पी ई एल शॉर्ट का ट्रेड, पिरामल एंटरप्राइजेज नौ सौ ग्यारह आपका टारगेट है, नौ सौ बावन के आसपास आप स्टॉप लॉस लगाएंगे। आशीष, आप क्या जोड़ रहे हैं?
हाँ देखिए, दूसरा ट्रेड है सन टीवी नेटवर्क पे। यहाँ पर एक बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट आता हुआ नजर आ रहा है, जो कि पिछला हाई था उसे ब्रेक किया है और यहाँ सस्टेन कर रहा है। वॉल्यूम्स भी पिकअप होते हुए नजर आ रहे हैं, तो एक अच्छी रैली की गुंजाइश है सन टीवी पे। बाय करने की राय होगी। यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाना होगा साढ़े छह सौ का और टारगेट है सेवन थर्टी सेवन का।
सेवन थर्टी सेवन के टारगेट के लिए मौका तेजी का। सन टीवी नंबर्स अच्छे, उसके बाद स्टॉक देखिए तीन साढ़े तीन परसेंट की तेजी दिखा रहा है और कंपनी को दरअसल उम्मीद है कि थर्ड क्वार्टर में ज़्यादा पिकअप देखने को मिलेगा एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में और वो इनफैक्ट एक प्ले रहेगा तेजी वाला। Seven thirty seven target, six fifty stop loss. चलिए काम करते हैं। आ, तो ये अब तक के ट्रेड्स रहे। आ, ब्रेक में जाने से पहले आ, एक काम करते हैं, ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे तो नए ट्रेड्स जोड़ेंगे और साथ ही साथ फिर एम एन एम के जो नतीजे हमने फ्राइडे दोपहर को देखे थे, कंपनी का मैनेजमेंट तैयार है एक आउटलुक देने के लिए कि यहाँ से पुल अप कहाँ पे आएगा, क्या डिमांड आउटलुक बन रहा है, उस सब पर बातचीत होगी ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं Khiladi No. One और फटाफट से हमारे जानकारों ने जो ट्रेड्स एक एक जोड़ना है वो ले लेते हैं। समित बताइए आपका इस समय का तीसरा ट्रेड।
है। श्वेता, गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट जी ए ई एल, उसके साथ हम जाना चाहेंगे। स्टॉक ने एक you know अच्छे करेक्शन के बाद वापस उसमें थोड़ा रिकवरी मोड रिज्यूम हो गए, तो यहाँ पे थ्री थर्टी नाइन के स्टॉप लॉस से जी ए ई एल गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स में लॉन्ग करने की सलाह देंगे, तीन सौ अस्सी का टारगेट।
थ्री एटी का टारगेट रहेगा गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स। ये भी स्टॉक आज थोड़ा सा मोमेंटम में है, करीब तीन सवा तीन परसेंट की तेजी दिखा रहा है। टारगेट स्टॉप लॉस आपकी स्क्रीन पर आएगा। आशीष आपका बताइए क्या ट्रेड रहेगा?
हाँ, <clears throat> मेरा जो तीसरा ट्रेड होगा वो है ऑल कार्गो पे। यहाँ पर ये भी ये लास्ट वीक में भी हमने दिया था और अभी भी ये स्टॉक काफी प्रॉमिसिंग लग रहा है, तो यहाँ पर लॉन्ग पोजीशंस क्रिएट करने की राय होगी।
जी हाँ,
इसका टारगेट होगा तीन सौ दस का और स्टॉप लॉस है टू सेवेंटी थ्री का।
टू सेवेंटी थ्री का स्टॉप लॉस। टारगेट एक बार दोहराएंगे?
तीन सौ दस का टारगेट।
थ्री हंड्रेड टेन के टारगेट के लिए एक अपॉर्चुनिटी तेजी की बन रही है। आ, पंकज आप क्या जोड़ रहे हैं?
मैं इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस के साथ में जाना पसंद करूंगा हर्षदा जी। एक अच्छी खासी वॉल्यूम एक्टिविटी दोबारा नजर आ रही है एक सौ चौंसठ के स्टॉप लॉस के साथ में एक सौ पचानवे के टारगेट्स के लिए इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में एक बैंक की सलाह रहेगी।
ओके, तो ये फिलहाल आपके लिए एक और बाय साइड का trade. India bull housing finance एक परसेंट ऊपर, एक सौ पचानवे टारगेट है, तेजी करने की सलाह यहाँ पर बनती दिखाई दे रही है। अब क्या रिटर्न बन रहे हैं इन सभी ट्रेड्स के, उस पर आएंगे। जब तक वो कैलकुलेट हो जाते हैं तब तक बात करते हैं एम एंड एम की। दूसरी तिमाही के नतीजे वैसे आ चुके हैं, अनुमान से बेहतर दरअसल कंपनी की आय निकली जो सत्रह परसेंट बढ़कर आई, मुनाफा सड़सठ परसेंट बढ़ा, तीन चार पाँच दो करोड़ पर आया, एबिटा में बीस परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिली, मार्जिन्स भी बारह परसेंट के आसपास हैं। लेकिन यहाँ से आगे क्या ड्राइव कर रहा है इस मोमेंटम को और क्या ड्राइव करेगा, उस पर बात कर लेते हैं। कंपनी के ग्रुप सी एफ ओ मनोज भट्ट हमारे साथ हैं। मनोज जी, स्वागत है आपका। एक मजबूत क्वार्टर रहा है, लेकिन अगर आप मुझे अंदाजा दे सके ऑटो और फार्म सेगमेंट में क्या ग्रोथ देखने को मिली और खास तौर से ये जो अगली जो चालू क्वार्टर है, तीसरा क्वार्टर जिसके नंबर्स आप दिसंबर में पेश करेंगे, जहां पर ये फेस्टिव सीजन की सेल्स भी गिनी जाएगी, वहां पर क्या फीलर्स मिले हैं?
अगर हम देखें तो पहले तो ऑटो के बारे में बात करें तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग नंबर्स है। आ, आ, हमारी जो ग्रोथ हुई है अबाउट बाईस परसेंट ग्रोथ हुई है रेवेन्यूज़ में, एंड जो प्रॉफिट्स देखा जाए तो ऑलमोस्ट डबल हुई है for the same quarter. तो आ, और अगर बुकिंग बुकिंग मोमेंटम देखें तो इक्यावन हज़ार की बुकिंग हुई है in the month, and overall जो बैकलॉग है वो अबाउट दो लाख छियासी हज़ार की बैकलॉग है अक्रॉस मल्टीपल मॉडल्स। और जो प्रोडक्शन रैंप अप हमने की है, we are well on track. जो हमने बोला था कि हम उनचास हज़ार की प्रोडक्शन कैपेसिटी करेंगे by March end, even that is on track. तो हमारी कंटिन्यूसली प्रोडक्शन भी बढ़ रही है। तो अगर ये सब देखा जाए तो ऑटो जो ग्रोथ है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग विकेट पे है और हम देख रहे हैं कि वो जो मोमेंटम है बुकिंग्स में, मोमेंटम है प्रोडक्शन इंक्रीज में, और मोमेंटम है जो हमारे प्रॉफिट मोमेंटम है वो भी कंटिन्यू रहेगी। That's that's the understanding. अगर फार्म की बात की जाए तो फार्म की last year was a very strong year, and अभी जो हम देख रहे हैं कि there is a little bit of weakness in the market, it's a tougher market. तो उस मार्केट में हमारी मार्केट शेयर गेन हुई है about one hundred fifty basis point, one and half percent, और जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो थोड़ी स्टेडी रही है। uh, जो हम देख रहे हैं कि अभी जो फेस्टिवल सीजन चल रहा है तो उस उस पे डिपेंडेंट होगा। जो हमारी करंट उम्मीद है कि इंडस्ट्री इस साल पूरी आ, की, आ, की एस्टिमेट की जाए एफ ट्वेंटी फोर की, तो इंडस्ट्री फ्लैट का हमारा जो एस्टिमेट है और उसमें हम मार्केट शेयर पे प्ले करेंगे।
Okay.
That's a quick view of auto and farm.
अच्छा, एस यू वी सेगमेंट जिसके जिसमें आपकी कंपनी का अच्छा खासा एक्सपोजर है और वो लीडरशिप है, बताइए यहाँ से किस तरह का मार्केट शेयर और इम्प्रूव होता दिखाई देगा, क्योंकि कुछ समय के लिए आपने दूसरे नंबर पर भी आप स्लिप कर गए थे, to to regain your number one position क्या स्ट्रैटेजी है?
S U V market share की बात करें तो there are multiple numbers. हम जो रिपोर्ट करते हैं वो रेवेन्यू मार्केट शेयर है और इसमें हमारी जो मार्केट शेयर है वो हमारे मार्केट लीडर्स से अबाउट पॉइंट फाइव परसेंट कम है इस इस मेट्रिक पे। आ, और जो आ, जैसे कि मैंने पहले बताया था कि हमारी जो प्रोडक्शन रैंप अप हो रही है और जो स्ट्रॉन्ग डिमांड साइकिल देख रही है, तो I think it is very very close and the coming months में पता चलेगा कि whether that position will change or not. हमारी जो गोल रही है, हमने बहुत क्लियरली बोला है कि number one in S U V market share, that's our goal. तो I think time will tell, we are very close between one and two right now.
अच्छा, ये बताइए भट्ट साहब कि इस समय गाड़ियों में डिमांड अनडाउटेडली अच्छी खासी है, लेकिन लोग यही कह रहे हैं कि वेटिंग पीरियड बहुत ज़्यादा है। ये बताइए किस तरह का वेटिंग पीरियड चल रहा है अभी और क्या कुछ अंदाजा कि ये कुछ कम हो सकता है या नहीं? Would you ramp up production to perhaps you reduce the waiting period?
Uh, अगर वेटिंग पीरियड की बात की जाए, जो हमारे टॉप एंड मॉडल्स है जैसे X U V seven double O में, उसमें ज़्यादा वेटिंग पीरियड है, the others थोड़ा वेटिंग पीरियड कम हुआ है। जैसे जैसे हमारी कैपेसिटी बढ़ती जाएगी वो uh, कम, I think we should be able to improve on the others also.
Hmm
Broadly, as I said, the backlog still continues to be fairly high, two hundred eighty six thousand. So there is a waiting period, but I think the more uh, the most of the waiting period, most of the models of waiting period has come down, पर uh, हमारे टॉप एंड मॉडल्स पे थोड़ी वेटिंग अभी भी, I think it's a longer period.
अच्छा भट्ट साहब, ये नंबर्स की बात हुई, लेकिन twenty twenty four we are nearly there, नवंबर तो मिड आ ही गए हैं, एक महीना और और फिर हम नए साल में उतरेंगे। दो हज़ार चौबीस में महिंद्रा ग्रुप से हम क्या उम्मीद करें, किस तरह के आप लॉन्च प्लान कर रहे हैं?
हमारे जो नेक्स्ट लॉन्चेस है, एक तो five door Thar will come in two thousand twenty four. Towards the end of the year there is the Born Electric, and then there is the refreshes uh, cycle for the three double O and the four double O. Those are the planned launches for twenty twenty-four, and we are hoping that uh, उसी में भी वही सक्सेस मिलेगी हमें। तो those are the three four things which will happen in twenty twenty-four. There is nothing planned for twenty twenty-three.
बहुत बहुत शुक्रिया and wishing you all the very best for the coming year and of course this quarter, और दिवाली की भी ढेरों शुभकामनाएं आपको। चलिए वक्त हो रहा है वैसे ब्रेक का, लेकिन ब्रेक में जाने से पहले खिलाड़ी नंबर वन का अपडेट आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। तीनों ट्रेड्स आ चुके हैं हमारे तीनों जानकारों की तरफ से, अब किसमें कितने रिटर्न बन रहे हैं वो देख लेते हैं। तो पंकज रांदर देखिए, वेल्सपन इंडिया के साथ इन्होंने शुरुआत की, एक सौ पचहत्तर टारगेट, एक सौ सैंतालीस स्टॉप लॉस। कोल इंडिया फिर दूसरा आया, तीन सौ साठ का टारगेट, तीन सौ तीस का स्टॉप लॉस। और आईबुल हाउसिंग फाइनेंस एक सौ चौरानवे का टारगेट है, एक सौ चौसठ का स्टॉप लॉस है। रिटर्न्स देखिए, वेल्सपन दो परसेंट ऊपर, एक सवा एक परसेंट की कमाई कोल इंडिया से, पॉइंट फोर वन परसेंट के returns India bull housing finance इनको जोड़कर दे रहा है। समित का Portfolio देखेंगे तो एम सी एक्स तेजी वाला ट्रेड, एक सौ छिहत्तर टारगेट, एक सौ इकसठ स्टॉप लॉस। पिरामल एंटरप्राइजेस इन्होंने एक शॉर्ट साइड का ट्रेड रखा है, नौ सौ ग्यारह का टारगेट, नौ सौ बावन का स्टॉप लॉस। और गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट जोड़ा तीन सौ अस्सी के टारगेट के लिए, तीन सौ उनतालीस आपके लिए स्टॉप लॉस का काम करेगा। एन सी सी ठंडा है, पॉइंट जीरो फोर परसेंट के रिटर्न्स पिरामल जोड़ रहा है और गुजरात अंबुजा भी वैसे इनको रिटर्न कमा कर नहीं दे रहा है, वहां पर भी हल्की सी मुनाफा वसूली ही बनती दिखाई दे रही है। आशीष कयाल ने अपार इंडस्ट्रीज के साथ पारी की शुरुआत की, अट्ठावन बीस इनका टारगेट है, इक्यावन तीस स्टॉप लॉस। फिर सन टीवी लिया, सात सौ सैंतीस टारगेट, छह सौ पचास stop loss. All cargo logistics भी आया है, तीन सौ दस का टारगेट और दो सौ तिहत्तर का स्टॉप लॉस। अपार पॉइंट थ्री परसेंट ऊपर है, सन टीवी खामोश और all cargo point six two percent के रिटर्न्स दे रहा है। तो इस समय खिलाड़ी नंबर वन की पारी की शुरुआत जो मजबूती के साथ हुई है, उसमें ओवरऑल रिटर्न्स क्या बन रहे हैं तीनों ही जानकारों के, वो आपकी स्क्रीन पर है। आ, तीन सवा तीन परसेंट के रिटर्न्स पंकज के लीड कर रहे हैं ये, फिर इनके पीछे लगभग एक परसेंट की कमाई आशीष की, समेत माइनस पॉइंट फाइव परसेंट, आधा परसेंट नेगेटिव रिटर्न के साथ इनकी पारी की शुरुआत हो रही है। लेकिन आ, पूरा हफ्ता है, भले ही एक हफ्ते एक बीच में छुट्टी हो, लेकिन पूरा हफ्ता है और आज का दिन भी है नए ट्रेड्स जोड़ने का और बदलाव करने का। चलिए, ऑल the best आप तीनों को इस हफ्ते के लिए। जो भी बदलाव होंगे ऑफ कोर्स उसकी जानकारी आपको चैनल पर मिलेगी, आ, साथ ही साथ हम आपके लिए सोशल मीडिया पर भी वो अपडेट्स लगातार पेश करते आएंगे। तो ऑल the best आप तीनों ही जानकारों को इस हफ्ते के लिए। लेंगे एक ब्रेक, आगे फोकस कमोडिटी मार्केट के एक्शन पर।